तो दोस्तों ये है हमारा Digital Commentary का क्लिप्स चैनल, जहां आपको फिल्म इंडस्ट्री से एक्टर्स, राइटर्स, डायरेक्टर्स के साथ हमारे podcast और चैट शोज के कुछ शॉर्ट क्लिप्स और डिलीटेड कॉन्वर्सेशंस देखने को मिलेंगे। तो फटाफट से Digital Commentary clips चैनल को सब्सक्राइब कर लो।
ये जो आइडिया था ना, ये ऐसा टेंथ इलेवेंथ में मैं जब गया था अंडमान निकोबार, तब मेरे को, मैं जब हम लोग जो सेलुलर जेल का जब गाइडेड टूर ले रहे थे, तब किसी गाइड ने kaala paani और काल पानी बोलते थे। और आज, आज भी if you go on YouTube और सर्च ना, आज भी गाइड्स का तो वही रहता है, तो वही स्क्रिप्ट, सेम स्क्रिप्ट बोलते हैं।
हाँ हाँ।
तो वो चीज़ पता नहीं कभी घर कर गई थी दिमाग में कि यार ये तो बड़ा अच्छा आइडिया है। और फिर एक, अ, स्टीफन किंग की एक बुक थी under the dome, it is about कि एक सिटी ट्रैप हो जाती है एक डोम में, और मुझे लगता था आइलैंड तो यार ट्रैप्ड ही है। फिर 2011 में एक फिल्म आई थी कंटेजियन, वो मैंने देखी और वो मुझे लगा कि यार ये तो बड़ा सही है। तो कहीं ना कहीं ये दो तीन चीज़ें मिक्स हो गई कि माइंड में कि यार ऐसा मेडिकल थ्रिलर कुछ कर सकते हैं अंडमान में। वो था, वो था, वो था। फिर जब कोविड हुआ और कोविड में जब वो फैला तो अब लगा कि यार ये तो मेडिकल कहानी है ही नहीं।
हम्म।
मतलब हम, क्योंकि कोविड की हमारी मेमोरीज ये थोड़ी है कि हमें पता भी नहीं कौन से साइंटिस्ट ने वैक्सीन बनाई, हमें ये पता है कि हमने क्या एक्सपीरियंस किया। तो तब जब हम नेटफ्लिक्स के पास गए थे तो तब जून जुलाई में हमने पूरा काइंड ऑफ ये थॉट का मेरा पूरा पर्सपेक्टिव ही शिफ्ट हो गया कि यार ये मेडिकल थ्रिलर नहीं है, ये ह्यूमन ड्रामा है। इट इज अबाउट जो कोविड के टाइम में हम बात भी करते थे ना कि नेचर देखो अब वो, तो काइंड ऑफ वो थॉट वहां से आया।
हम्म।
और आई थिंक अगस्त सितंबर के आसपास हम लोग गए और हमने ये पिच किया कि यार ये चीज़ है, ये कहानी है और मतलब इस तरीके से देख रहे हैं, मतलब कुछ टूरिस्ट होंगे, कुछ लोकल्स होंगे और मेडिकल भी एक सबसेट है उसका। बट ये जब पिच किया ना, और कोविड में जो चल रहा था दिमाग में और मतलब जो हम एक्सपीरियंस कर रहे थे वो ऑफ कोर्स किसी ने वैसा सोचा नहीं था, पर्सनली देखा क्या। तो फिर आई थिंक नेचुरली डेथ के बारे में बहुत सोचते हो, डेथ, नेचर, ये सारी चीज़, तो उसके अराउंड ही अपने आप। और फिर जो भी राइटर्स थे हम लोग सब बात बात करते रहते थे जूम पे ही, और उससे सडनली रियलाइज, और पता नहीं उस वक्त सबके घर पे किसी का कुछ चल रहा है, किसी का कुछ चल रहा है, पेरेंट्स, इन लॉज कहीं ना कहीं कुछ अफेक्टेड हैं।
हम्म। हम्म।
तो कहीं ना कहीं वो अपने आप वो एक काइंड ऑफ वो ट्रेजेडी तो बहुत इजीली मिल गया हमें। बाकी सब जो चीज़ है कि प्लॉट और क्या चीज़ है वो, और जितना रिसर्च किया उतना पता चला कि यार हम क्या कर रहे हैं वर्ल्ड के साथ और हम क्या कर रहे हैं। तो वही, और लगा कि इसके बारे में ना हम सोशल चीज़ें बनाते हैं, पॉलिटिकल चीज़ें बनाते हैं, बट हम इकोलॉजी और एनवायरनमेंट के बारे में बहुत कम कंटेंट बनता है।
राइट राइट राइट।
तो काइंड ऑफ हम उसमें कुछ नया कर सकते हैं क्या, मतलब बिना उपदेश दिए कि अरे भाई ये मत फेंको, हाँ प्रीचिंग मत करो उसको, और कितना ह्यूमन और कितना रियल कैरेक्टर्स के बारे में कितना हम वो कर सकते हैं।
प्रीची नहीं होना चाहिए। हाँ।
तो आई थिंक वही काइंड ऑफ एम था और वो अपने आप बनता चला गया यार। वो मतलब एक्चुअली हमने ब्रेक डाउन भी किए थे एपिसोड्स के, और मतलब मोटा मोटा चीज़ें सेम थी, बट काफ़ी लिखते लिखते काफ़ी नए डायरेक्शंस मिले, वो स्मूथली लेते गए और वो जस्टिफाई होता गया एपिसोड दर एपिसोड।
आप जब ये शो लॉन्च होने वाला था तो आपकी what were you anticipating as a response from the audience?
उसके हिसाब से आपका रिस्पॉन्स कैसा रहा? ऊपर ज़्यादा रहा, कम रहा? Because for me it was one of the best shows of 2023.
Actually मेरे लिए तो I think two three steps beyond expectation गया है, क्योंकि मतलब आई वाज एक्सपेक्टिंग, मुझे पता था कि I am proud of this show, it will find an audience, people will see it. At the same time मुझे टोन पता है, मुझे ये पता है कि यार ये वैसा नहीं है, मासी वो शो नहीं है, ये एक प्रेस्टीज ड्रामा है। प्रेस्टीज ड्रामा हमेशा धीरे वर्ड ऑफ माउथ से ग्रो करता है, और वही हुआ। मैंने ये एक्सपेक्ट नहीं किया था कि अभी थर्ड मंथ है, अभी भी ट्रेंडिंग पे है नेटफ्लिक्स पे।
हम्म।
मैंने ये सस्टेनेबिलिटी नहीं एक्सपेक्ट, मैंने ये नहीं एक्सपेक्ट किया था कि रविचंद्रन अश्विन ट्वीट करे, करेंगे कि भाई ये शो देखो और ऐसा कोई क्रिकेटर ट्वीट करेगा, ये नहीं मैंने नहीं सोचा था।
हम्म
मैंने नहीं सोचा था कि इंडस्ट्री से इतने कॉल्स आएंगे या इतने मैसेजेस आएंगे दूसरे डायरेक्टर्स के, या मुझे ये पता था कि of course within the industry respected होगा, वो होगा, बट जो वॉल्यूम जो आया है, मतलब हर दिन मैं उठ रहा था और किसी और मुझे भी लग रहा था कि भाई इनका मैसेज आया, इनका मैसेज आया, तो ऐसे इतने सारे लोगों से मैं मिला जस्ट बिकॉज मतलब लॉट ऑफ माई हीरोज जिनसे मुझे मिलना था और दे रीच्ड आउट, और मुझे लगा अरे ये क्या हो रहा है।
हम्म हम्म
और लगातार मतलब इवन मतलब आई थिंक टुडे मॉर्निंग भी मतलब I am coming meeting someone, और मुझे वही लग रहा है कि यार दो महीने हो गए, तीसरा महीना हो रहा है, हो रहा है और अभी भी लोग मिल रहे हैं और ये बात कर रहे हैं। तो वो मेरे लिए एक्चुअली थोड़ा सरप्राइजिंग है कि लाइक यू सेड मेरा भी वही है कि यार इतना कंटेंट आ रहा है, तो मुझे वही लगा था कि यार एक महीने तक बज रहे तो बहुत अच्छा है, बट ये थर्ड मंथ में चला गया तो मेरे लिए तो बियॉन्ड है।
हम्म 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 हम्म।
देखा, मजा आया ना? तो पूरा podcast देखने के लिए Digital Commentary के मेन चैनल पे जाओ, लिंक डिस्क्रिप्शन में है।